हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई ओफिशल यूटूब चैनल प्रशांच जित्रोधी तुटोरियल्स विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर वी एससी और एलपी एससी लिक्विट प्रपॉल्शन सिस्टम सेंटर ये दोनों ही और्गनाइजेशन आपका इसरों के अंडर आते हैं इन दोनों ही और्गनाइजेशन में ग्रेजुएट अप्रेंटिस के रिगार्डिंग एक एडवर्टीजमन्ट रिलीस किया गया है 13 दिसंबर 2019 को इसमें कोई एक्जाम नहीं आपका डायरेक्ट इंटर्व्यू है 22 दिसंबर 2019 को आपका इंटर्व्यू है अलग-अलग डि अब यहां आपके सामने आप स्क्रीन पर देख रहे हैं आपके सामने यह ओफिशेल एडवर्टीजमन्ट है यहां पर आप देख लिजे क्या क्या नंबर ओफ पोजिशन मतलब कि कितनी वेकंसीज है और साथ में क्या आपका क्वालिफिकेशन मांगा गया है पहला आपका अदिरनोंटिकल और एरो पेस इंजिनुरिंग फंदरा वेकंसीजैं केमिकल इंजिन इंटरीशन सेविल इंजिनिरिंग में 20 हैं इलेक्तरिकल इंजिनिरिंग में 12, electronics इंजिनिरिंग में 40, Mechanical इंजिनिरिंग में 40 और मेटलर्जी में 6 और यहां बोला गया है, फिर्स क्लास engineering degree for oblique 3 year duration for lateral entry अगर आपने diploma के बाद बीटे किया तो भी eligible है granted by an Indian university in the respective field with not less than 65% marks oblique 6.84 CGPA 65% marks हैं अगर आपके तो आप इसके लिए eligible है इसके साथ साथ बोला गया है कि 2017 से पहले वाले batch वाले apply नहीं कर सकते हैं देखिए इसके बाद आप देखिए library and information science यहाँ पर मांगा गया है bachelor's degree plus first class bachelor's in library science with not less than 60% marks और last में हमारा catering technology oblique hotel management 4 vacancies है first class degree 4 years की degree होनी चाहिए in catering technology oblique hotel management with not less than 60% marks अब यहाँ पर लिखा गया है अप्रेल 2017 से पहले इसना तक पास करने वाले degree अंतिम वर्ष की पढ़ाई करने वाले तथा परिणाम की प्रतिक्षा कर रहे अभ्यरती आवेदन हेतु पात्र नहीं है candidates who have passed degree before April 2017 candidates pursuing final year degree and result awaiting candidates are not eligible to apply यानि कि April 2017 के बाद जिनकी degree है वो apply कर सकते हैं 2018 वाले अप्लाई कर सकते हैं 2019 वाले अप्लाई कर सकते हैं जिनका result आ चुका है और जो भी final year में है या जिनका result नहीं आया वो apply नहीं कर सकते हैं स्कूल पट्टम तिरुवनंत पुरम यहां पर आपका इंटर्वी होगा 22 दिसंबर 2019 को कोई एक्जाम नहीं है सिर्फ आपका इंटर्वी होगा एक साल की ट्रेनिंग होगी ट्रेनिंग में आपको 9000 रुपए पर मंत स्टाइपेंट दिया जाएगा जनरल कंडिशन्स या जनरल इंस्ट्रक्शन्स आप पढ़ लिजेगा नोटिफिकेशन में दिया गया है इसके अलावा जो दूसरा आपका LPSC में भी आया है उसको हम बता देते हैं यह आपका LPSC का ओफिशियल एडवर्टीजमेंट है यह भी 13 दिसंबर को रिलीज किया गय में 40 वेकेंसी हैं, इलेक्ट्रिकल में 7 वेकेंसी हैं, इलेक्ट्रोनिक्स में 8 वेकेंसी हैं, केमिकल में 1 है, कंप्यूटर साइंस में 5 है, सिविल में 4 है, इंस्टुमेंटेशन में 2 है, लाइब्रेरी साइंस में 6 हैं, टोटल 73 वेकेंसी हैं और यहां बोला गया है एक साल का इनका भी ट्रेनिंग होगा और नौ जार रुपए पर मत इस्टाइपन दिया जाएगा टोटल वेकंशी 73 कहां पर आपका इंटर्व्य होगा यह देख लीजे यहां पर दिया गया है डेट दिया गया है टाइम दिया गया है और वेन्यू दिया गया है जिन्होंने 2017 में डिग्री उत्रीन की है वे शिक्षु अधिनियम के प्रावधानों के अरसार मार्च 2020 तक शिक्षुता के पात रोंगे तदा मार्च 2020 के बाद उनके नामिगा अगत प्रतिक्षा शूची में आने के बाद भी उन्हें प्रसिक्ष्ण पत का प्रस्ताओं नही और सब्रस्ताओं मार्च 2020 तो वहाँ पर कैस्था जो कंडिशन थी वहाँ पर बोला गया है कि 2017 के पहले वाले न हैं यहाँ पर बोला गया है कि 2017 के बाद वाले हम कि जो है वो ही इसके लिए एलिज़बल है पतलब सारी conditions एक ही जैसी है 2017, 2018, 2019 में अगर आप pass हुए है तो आप apply कर सकते हैं लेकिन बोला गया है कि अगर 2017 में अपने degree में उत्रीन किये तो आप जो March में apprenticeship आएगा बस तब तक के लिए eligible है तो March 2020 तक के लिए ही आप eligible है इसके अलावा यहाँ पर बोला गया है आपको stipend बता दिया गया है तो यहाँ से अगर कोई apply करता है तो उनको जो है preference दिया जाएगा कुछ और आप जानना चाते हैं कुछ आपकी query है तो आप comment करके पूछ सकते हैं बाकी मैंने बता दिया है 2017 के पहले वाले apply नहीं कर सकते हैं 2017, 2018, 2019 और 2019 के बाद जो अभी final year में पड़ रहे हैं जिनका result नहीं आया वो भी apply नहीं कर सकते हैं 22 दिसंबर को आपका interview होगा when you बता दिया गया है तो आपका पूछना जाते हैं तो comment करके पूछ सकते हैं कर दो आपका पूछना जाते हैं